चलिए आइए, पिछले दिनों हम लोगों ने कुछ हिस्ट्री के कुछ पार्ट को समझा था, आज उससे आगे समझते हैं। पहले क्या करते हैं, रिवीजन कर लेते हैं, फिर उसके बाद का टॉपिक समझते हैं। तो सबसे पहले हम क्या किए थे, हिस्ट्री को तीन कालखंड में बांट दिए थे। पहला था आधा पहला था क्या, प्राग ऐतिहासिक, दूसरा था आध ऐतिहासिक और तीसरा कालखंड था ऐतिहासिक। ये तीन कालखंड में बांटे थे, जिसमें से प्राग ऐतिहासिक के बारे में हम लोगों ने चर्चा किया था। इसमें लिखित स्रोत प्राप्त हुआ है, इसमें लिखित स्रोत प्राप्त नहीं हुआ है। उस समय के लोग पढ़ना लिखना नहीं जानते थे, आप प्राग ऐतिहासिक कालखंड के लोग पढ़ना लिखना नहीं जानते थे। आध ऐतिहासिक के बारे में बात करते हैं तो आध ऐतिहासिक में लिखित स्रोत प्राप्त हो तो हुआ है, लेकिन पढ़ा नहीं जा सका है। इस तरीके से न लिख कर चले गए हैं कि उसकी लिपि अभी तक किसी को समझ में नहीं आई है, ठीक है। अब उसके बाद ऐतिहासिक की बात करते हैं तो ये लिखित स्रोत इससे प्राप्त हुआ है, इसे पढ़ा भी जा सका है, ठीक है। डबल टिक का मतलब लिखा गया है और पढ़ा भी गया है, ठीक है। ये दोनों चीज़ ध्यान रखिएगा। प्राग ऐतिहासिक में क्या है, इसमें लिखित स्रोत तो प्राप्त नहीं हुआ है, और आध ऐतिहासिक में इसमें लिखित स्रोत प्राप्त हुआ है, और ऐतिहासिक में लिखित स्रोत प्राप्त भी हुआ है और पढ़ा भी जा सका है, ठीक है। लेकिन आध ऐतिहासिक को पढ़ा नहीं गया है। इसमें पुरातात्विक स्रोत भी प्राप्त हुए हैं, पुरातात्विक स्रोत, ठीक है, ये भी इससे प्राप्त हुए हैं। इसमें भी पुरातात्विक स्रोत प्राप्त हुए हैं। पुरातात्विक मतलब पहले का स्रोत, ठीक है, पुरातात्विक स्रोत, और इसमें भी पुरातात्विक स्रोत प्राप्त हुए हैं। पुरातात्विक स्रोत तीनों में पुरातात्विक स्रोत प्राप्त हुए, ठीक है, तीनों में पुरातात्विक स्रोत प्राप्त हुए हैं। ये जो आध ऐतिहासिक कालखंड है, ये पहले सबसे पहले ये समझते हैं कि मानव सबसे पहले कहाँ आया था। पिछले क्लास में मैंने आपको बताया था कि मानव का पालना किसे कहा जाता है, अफ्रीका को कहा जाता है। मानव का पालना किसे कहा जाता है, अफ्रीका को। लेकिन एक और यहाँ पे हम क्वेश्चन आपको बताते हैं, ध्यान रखिएगा, कंफ्यूज मत होइएगा। एक और क्वेश्चन ये बताए थे कि इस सब मानव मतलब सभ्य मानव का पालना किसे कहा, सभ्यता का पालना किसे कहा जाता है। मानव का पालना अगर क्वेश्चन पूछे तो अफ्रीका को कहा जाता है, लेकिन सभ्य सभ्यता का पालना किसे कहा जाता है, तो वो एशिया कहा जाता है, ठीक है, ध्यान रखिएगा। सबसे पहले सभ्य मानव जो बसे थे वो कहाँ बसे थे, एशिया में बसे थे, ठीक है। अब ध्यान रखिएगा वो भी कहाँ, एशिया में कहाँ, मेहरगढ़ में, जो कि अभी पाकिस्तान में है, ठीक है। तो चलिए ध्यान ध्यान देते हैं अफ्रीका में, और यहाँ पे आध ऐतिहासिक कालखंड ये सिंधु घाटी सभ्यता के समीप है, ठीक ना। सिंधु घाटी सभ्यता इसमें आती है, सिंधु घाटी सभ्यता, सिंधु घाटी सभ्यता, ठीक ना, इसमें सिंधु घाटी सभ्यता आती है। और इसमें जो है आपको प्राचीन, मध्य और आधुनिक पढ़ना पड़ेगा, ठीक ना। इसमें क्या पढ़ना हमको? प्राचीन, प्राचीन इतिहास, मध्य और आधुनिक, ये तीनों कालखंड हमको इसमें पढ़ना है, ठीक है। ध्यान दीजिएगा, ये प्राचीन, मध्य और आधुनिक किसमें पढ़ना है हम लोग को? ऐतिहासिक में पढ़ना है, ठीक है। तो सबसे पहले हम लोग क्या पढ़ रहे थे? आध ऐतिहासिक में क्या पढ़ रहे थे? आधा आध ऐतिहासिक में पढ़ना है सिंधु घाटी सभ्यता, ठीक है ना। सभ्यता के बारे में किसमें पढ़ना है? आध ऐतिहासिक में पढ़ना है, ठीक है। और उस सबसे पहले हम लोग पढ़ रहे थे प्राग ऐतिहासिक। प्राग ऐतिहासिक पढ़ रहे थे, जिसको हम लोगों ने तीन कालखंड में बांटा था। पहले तो इसमें लिखित स्रोत प्राप्त नहीं, उस समय के लोग पढ़ना लिखना नहीं जानते थे, चलना भी नहीं जानते थे, ठीक है। उस समय चलना भी नहीं जानते थे, चलना नहीं जानते थे, ठीक है। अब प्राकृतिक पुरातात्विक स्रोत भी प्राप्त हुए वहाँ से, जैसे पत्थर के बने बने बहुत सारे औजार प्राप्त हुए हैं, ठीक है। और अफ्रीका में सबसे पहले वहाँ पे आए थे, यानी टपके थे, ऊपर से टपके थे, माना जाता है ऊपर से टपके थे, ठीक है। अब चलिए इसको मिटाते हैं, इतना तो समझ गया, इसके इसको मिटा के आगे बढ़ते हैं, ठीक है। और प्राग ऐतिहासिक को ही पाषाण काल कहा गया है। कौन सा काल? पाषाण काल। पाषाण काल का मतलब होता है पत्थर से बने हुए चीज़ों का ज़्यादातर उपयोग जिस काल में होता है, जिस काल का मतलब तो समय हो गया, लेकिन उस समय में जिस चीज़ का ज़्यादा उपयोग होता है उसी को उस समय के अनुसार नाम रख दिया जाता है। जैसे पत्थर का ज़्यादा उपयोग कर रहे थे तो पत्थर के उपयोगिता के अनुसार हम उसे पाषाण काल कहते हैं। जैसे अभी सबसे ज़्यादा किस चीज़ का उपयोग है, तो अभी हमारे समय में सबसे ज़्यादा लोहा का उपयोग है, तो लौह युग किसे कहा जाएगा? लौह युग अभी को कहा जाएगा, ऐतिहासिक को लौह युग कहा जाएगा, ठीक है ना। तो ये सब बात थोड़ा सा ध्यान रखिएगा। चलिए अब इसको मिटाते हैं और आगे बढ़ते हैं। उसके बाद इसके प्राग ऐतिहासिक को हम कितने भागों में बांटे थे, तो प्राग ऐतिहासिक को हम लोग तीन भागों में बांटे थे, ठीक है। आप ये जैसे हम डायग्राम बना रहे हैं वो ध्यान रखिएगा, आपका हिस्ट्री बहुत ही आसान बनता चला जाएगा, कोई ज़्यादा हार्ड नहीं है, बहुत ही ईजी आपको भी लगेगा, ठीक है। खाली देखते रहिए, ठीक ना, एक बार देख के समझते रहिए, बहुत ईजी लगेगा, बहुत इन्फॉर्मेशन मिलेगा आपको, ठीक है। चलिए पढ़ते हैं प्राग ऐतिहासिक। प्राग ऐतिहासिक, ठीक है ना, पहला टॉपिक है प्राग ऐतिहासिक। इसको हम तीन भाग में बांटे थे। कितने भागों में बांटे थे? तीन भागों में बांटे थे। कौन कौन भाग है उसको देखते हैं। पिछले दिनों मैंने बताया था कौन भाग है। पहला पूरा पाषाण काल, पूरा पाषाण, ये दूसरा हो गया मध्य पाषाण, तीसरा हो गया आपका नवपाषाण, नवपाषाण, ठीक है, काल। तीसरा आपका नवपाषाण, दूसरा मध्य पाषाण और पूरा पाषाण। तो हम लोग किसको पढ़े थे? पूरा पाषाण काल को पढ़े थे, ठीक ना। पूरा पाषाण काल में क्या पढ़े थे ये ध्यान दीजिए। पूरा पाषाण काल में हम लोगों ने पहले सबसे पहले जाना था क्या कि इस समय के जो लोग थे, ध्यान दीजिएगा, इस समय के जो लोग थे वो क्या थे, भोजन संग्रह करते थे, भोजन को आखेट करते थे, ताकि वो मतलब भोजन उस समय मिलने का तो कोई स्रोत नहीं था, जानना जानते नहीं थे कि भोजन कैसे प्राप्त किया जाता है। तो भोजन प्राप्त करने के लिए वो क्या करते थे, अपने बड़े बुजुर्गों को भोजन के तौर पे संरक्षित बचा करके रखते थे। वो जहाँ भी जाते थे, पहले तो कोई घर और था नहीं, जहाँ जाते थे उसको साथ लेकर जाते थे और उसको जब भोजन खत्म हो जाता था तो उसको मार करके उसका मांस नोच करके खाते थे। पहले तो आदि मानव थे ना, पहले लोग चलना भी नहीं जानते थे। सबसे पहले चलना कहाँ से सीखे थे? पूरा पाषाण काल में, काल में सीखे थे। तो सबसे पहले चलना, मानव चलना कहाँ से सीखा था? पूरा पाषाण काल में। आग की खोज कहाँ हुई थी? यहाँ पे हुई थी, पूरा पाषाण में हुई थी। और <clears throat> आखेट, भोजन को संग्रह, आखेट, भोजन को आखेट कौन करते थे? पूरा पाषाण काल वाले करते थे। ये क्या थे? <clears throat> खाना बदोश थे, ये खाने के लिए ही जीते थे, खाना बदोश, खाने के लिए ही ये जीते थे, ठीक है। सबसे पहले क्या किए थे? चलना यहीं से सीखे थे। आग, आग की खोज भी यहीं पे हुई थी। आखेट यानी कि ये भोजन को संग्रह करते थे, खाना बदोश थे, सिर्फ खाने के लिए ही जीते थे। ये सारे पॉइंट सब आप ध्यान में रखिएगा। और इसी को क्या कहा गया है? पाषाण काल कहा गया है। क्या कहा गया है? पाषाण काल, पाषाण काल कहा गया, ठीक है। और चलना भी यहीं से सीखे थे। और सबसे पहले कहाँ आए थे? अफ्रीका। मानव सबसे पहले कहाँ जन्म लिया था? अफ्रीका में। माना जाता है सबसे पहले अफ्रीका में जन्म लिया है, ठीक है। इतना सारा पॉइंट आप ध्यान रखिएगा, ठीक है। इसमें एक और पॉइंट आपको हम बताए थे, एक समय, टाइम याद रखिएगा। इसका कौन सा टाइम है? ये था 25 लाख से आपको चला था, 25 लाख से 12,000 साल तक, हजार साल तक चला था। ये चला था 12,000 से 5,000 तक चला था, ठीक है। टाइम याद रखिएगा। ये चला था आपका 5,000 से 2,000 तक चला था, 5,000 से 2,000 तक। तो ये सब ध्यान रखिएगा, टाइम ध्यान रखिएगा, टाइम भी पूछता है। इसमें जितने भी टॉपिक हम आपको बता रहे हैं ये सारे टॉपिक पूछे जाते हैं, बरोबर पूछे जाते हैं, ठीक ना। तो इसीलिए ध्यान रखिएगा। इस समय अगर पूछेगा कि सबसे पहले बड़े-बड़े पत्थरों का आ, मतलब यूज किसने किया था, मतलब सबसे पहले बड़े-बड़े पत्थरों को उपयोग में किसने लाया था, तो पूरा पाषाण वाले लोग ही लाए थे। और सबसे लंबा कालखंड पूछेगा कि सबसे लंबा कालखंड कौन सा है, तो पूरा पाषाण ही सबसे लंबा कालखंड है, ठीक है। तो सबसे पहले क्या समझे, इसमें दो और पॉइंट ऐड कर लेते हैं। पहला ऐड क्या करना है कि सबसे लंबा कालखंड है, लंबा कालखंड है ये, लंबा कालखंड है पूरा पाषाण काल। और इसमें एक और ऐड कर लेते हैं, क्या ऐड कर लेते हैं कि सबसे लंबा कालखंड तो चला ही था, लेकिन इसमें क्या किया था, हाँ सबसे लंबा कालखंड चला था, ठीक ना, लंबा चला था और चलना भी यही से सीखा था। आग की खोज भी की थी, आखेट भी किए थे, भोजन को संग्रह, खाना बदोश थे। पाषाण काल कहा जाता है। और अफ्रीका का, अफ्रीका का पाल मतलब मानव का पालना अफ्रीका को कहा जाता है। और लंबा कालखंड ये चला था, ठीक है। यहाँ लिखिए दिए पाषाण काल तो ज़्यादा लिखने के, और यहाँ के पत्थर के कैसे होते थे, बड़े बड़े पत्थरों का उपयोग होता था, बड़े बड़े पत्थरों का उपयोग करते थे उस समय के लोग। तो ये सारे चीज़ आप ध्यान रखिएगा। इस सारी चीज़ से देखिए कितना क्वेश्चन बन सकता है। सोचिए कि सबसे पहले क्वेश्चन आपको पूछ देगा ऐसा कौन सा कालखंड है जो सबसे लंबे समय तक चला था, तो पूरा पाषाण कालखंड। कौन सा कालखंड? पूरा पाषाण कालखंड 25 लाख से बारह हज़ार, समय भी पूछ सकता है, 25 लाख से बारह हज़ार तक चला था। मानव ने सबसे पहले चलना कहाँ से सीखा था, तो चलना कहाँ सीखा था? पूरा पाषाण काल में सीखा था। मानव ने आग की खोज कहाँ सबसे पहले किस कालखंड में की थी, तो किस कालखंड में की थी? पूरा पाषाण काल में। और मानव भोजन का संग्रह किस कालखंड से, यानी भोजन को आखेट, संग्रह के जगह पर आखेट वो दे सकता है, ठीक है ना। बहुत बार दिया हुआ है, एग्जाम में पूछा गया है, लेकिन आप यहाँ पे ध्यान रखिएगा। भोजन को आखेट सबसे पहले कहाँ पे किया था? पूरा पाषाण काल में। और उस समय पूछेगा कि क्या पूरा पाषाण के लोग भोज खा, खाना बदोश थे, तो हाँ खाना बदोश थे। और पूरा पाषाण काल किसे कहा गया है, तो पाषाण काल आप इसे प्रागैतिहासिक ऑप्शन रहेगा तो उसे मार सकते हैं, लेकिन अगर पूरा पाषाण रहेगा, प्रागैतिहासिक के बाद पूरा पाषाण रहेगा, तो पूरा पाषाण को हम पाषाण काल कहते हैं, ठीक है। तो पाषाण काल कहा, कहा जाएगा। और एक क्वेश्चन और यहाँ मतलब और ऐसा क्वेश्चन पूछेगा कि सबसे पहले बड़े बड़े पत्थरों का यूज किस समय, किस कालखंड में किया गया है, तो सबसे पहले बड़े बड़े पत्थरों का उपयोग हथियार के तौर पे पूरा पाषाण काल में किया गया है। देखिए हथियार क्या होता था पहले के समय में, पत्थर से हथियार धीरे धीरे मानव समझदार होता गया तो धीरे धीरे पत्थर को छोटा कर करके उस उसको मतलब नुकीला बनाता चला गया। धीरे धीरे अभी देख रहे हैं कोरोना सबसे बड़ा हथियार बन गया है। ससुरा एक चम्मच कोरोना पूरे विश्व को हिला के रख दिया है। तो ये सब जैसे जैसे हम आगे की ओर बढ़ते जा रहे हैं वैसे वैसे हमारा हथियार छोटा होता जा, जा रहा है। पहले हथियार इतना बड़ा था कि उसको ले जाने में ही दिक्कत होता था, एक जगह से दूसरे जगह ले जा, जाने में इतना प्रॉब्लम होता था कि बहुत सारा प्रॉब्लम होता था। लेकिन अभी का हथियार, हथियार ऐसा हो गया है जो आपको दिखेगा नहीं लेकिन आपकी जान ले सकता है, ऐसा हथियार आ गया। जैसे जैसे हम आगे बढ़ते जाएंगे वैसे वैसे हथियार क्या हो जाएगा, छोटा होता जाएगा और अप्रत्यक्ष यानी कि नहीं दिखेगा, वो हथियार नहीं दिखेगा। पहले के ज़माने में देखते थे, जैसे रामायण महाभारत देखते होइएगा तो उसमें तीर से मतलब कि एक दूसरे पर प्रहार किया जाता था, तीर से लड़ाई लड़ी जाती थी। लेकिन अभी किस चीज़ से लड़ाई लड़ी जाती है, तो वायरस से लड़ी जा रही है, बायोटेक मतलब जितने भी केमिकल हैं जिससे ज़्यादा से ज़्यादा क्षति पहुँचे उस हथियार से लड़ी जा रही है, यानी बायोकेमिकल का वॉर आ गया। बायोकेमिकल के युग में हम लोग अभी जी रहे हैं, ठीक है। एक ससुरा कोरोना देखिए, एक चम्मच कोरोना पूरे विश्व को हिला के रख दिया, कितना करोड़ आदमी मर गया।
अरबों में आदमी की मृत्यु हो गई। एक चम्मच, एक चम्मच भी नहीं होगा अगर पूरे कोरोना को अगर एक, एक जगह इकट्ठा कीजिए तो। देख लीजिए कितना मतलब यूनिक हथियार के तौर पे यूज किया गया है इसे, ठीक ना। चलिए आगे देखते हैं। आखेट हो गया, भोज, पाषाण काल हो गया, और मानव का पालना अफ्रीका को कहा जाता है, और उस समय सबसे लंबा कालखंड यही चला था। आप समझते हैं मध्य पाषाण को, तो मध्य पाषाण काल में उन्होंने अंत्येष्टि कार्यक्रम को शुरू किया था। अंत्येष्टि कार्यक्रम क्या है? जब मरने के बाद आदमी को सुव्यवस्थित ढंग से दफना दिया जाता है, जला दिया जाता है, उसका अंतिम संस्कार कर दिया जाता है, उसे अंत्येष्टि कार्यक्रम कहते हैं। हम लोग का कितना संस्कार है आप लोग को, आपको पता है कि हिंदू धर्म में मानव का जो टोटल सोलह संस्कार होते हैं, जिसमें से सबसे अंतिम संस्कार अंत्येष्टि कार्यक्रम होता है, ठीक है ना, अंत्येष्टि संस्कार होता है। आजकल तो संस्कृति इतनी चौपट होती जा रही है हम लोगों की कि हम लोग को अपना खुद का संस, संस्कार नहीं पता है। जब बच्चा पेट में आता है तो वो भी एक संस्कार होता है, जन्म लेता है वो भी संस्कार होता है, बड़ा होता है वो भी संस्कार होता है। जितना टोटल संस्कार की संख्या कितनी है, सोलह है। तो सबसे लास्ट वाली संस्कार क्या है, अंत्येष्टि अंत्येष्टि कार्यक्रम है। तो सबसे पहले अंत्येष्टि की शुरुआत किसमें हुई थी, मध्य पाषाण अंत्येष्टि कार्यक्रम। अंत्येष्टि कार्यक्रम कहाँ शुरू हुआ था, मध्य पाषाण काल में शुरू हुआ था। उस समय से ही, मानी मध्य पाषाण काल से ही मानव को सुव्यवस्थित ढंग से दफनाने, जलाने इत्यादि का प्रचुर मात्रा में, प्रचुर मात्रा में नहीं मिला है। कोई भी चीज़ मान के चलिए स्टार्ट होता है तो वो थोड़ी मात्रा में स्टार्ट होता है, ऐसा तो नहीं कि एक बार में भदेरे स्टार्ट हो गया, मतलब बहुत सारा स्टार्ट हो गया, ऐसा नहीं, पर आपको परमाने नहीं मिलेगा। चूँकि कोई भी समय में कोई भी चीज़ स्टार्ट होता है तो उस समय आपको थोड़ा साक्ष्य मिलता है कि हाँ चलो शुरू हो गया था तो हो गया था, देखो शुरू हो गया थोड़ा सा मिल गया। इसी के अनुमान के तौर पे जैसे कोई चीज़ हम खुदाई कर रहे हैं वहाँ पे थोड़ा चीज़ मिलेगा तो अनुमान लगा लेंगे कि शुरुआत यहीं से हुई थी। और कहीं जाके आपको बड़ा ढेर मिलेगा तो क्या ज़्यादा मिला है तो इसका मतलब ज़्यादा वहीं से शुरुआत होगा, हुआ होगा, लेकिन नहीं, सबसे पहले जहाँ पे कम मिला है ना वहीं से शुरुआत हुई होगी। तो सबसे पहले मध्य पाषाण काल में किसकी शुरुआत हुई थी, अंत्येष्टि कार्यक्रम की शुरुआत हुई थी। अब देखिए इस कालखंड में पूरा पाषाण काल में हम क्या किए थे, यानी मान के चलिए उसमें आप क्या कीजिए कि हम जितना भी बता रहे हैं ना आप उसमें जी लीजिए, जैसे आप उस समय में ही चले जाइए कि हम क्या बता रहे हैं आपको। जैसे हम लोग पढ़ रहे हैं पूरा पाषाण काल तो हम लोग उसी समय में चलते हैं कि वह वहाँ पे हम क्या क्या करते थे ताकि हमको ज़्यादा समझ में आए और ज़्यादा मतलब रुचि आए, इसमें ज़्यादा मज़ा आए। जैसे फिल्म देखते हैं तो क्या होता है कि हम अंदर घुस जाते हैं कि नहीं फिल्म में अगर हीरो की जगह हम होते तो क्या करते, वैसे ही आप वहाँ से निकल के यहाँ पे आ जाइए, थोड़ा सा मोबाइल से निकलिए और यहाँ पे आ जाइए कि अगर हम यहाँ रहते तो हम क्या क्या करते, क्या क्या पॉसिबल था, क्या क्या कर सकते थे, यहाँ पे आ जाइए। यहाँ पे आइएगा तो थोड़ा ज़्यादा मज़ा आएगा, हम दोनों सामने होके बहुत अच्छा से पढ़ेंगे, ठीक ना। चलिए तो हम लोग वहाँ पे चलते हैं, पूरा पाषाण काल में चलते हैं। तो चलना यहीं से सीखे थे हम लोग, ठीक है।
आग की खोज भी यहीं की थी, आखेट भी किए थे, खाना बदोश भी थे। पाषाण काल मतलब कहा जाता है इसे, मानव का पालना अफ्रीका को कहा जाता है और सबसे लंबा कालखंड चला था, ठीक है। यहाँ पे बड़े बड़े पत्थरों का हम लोग उपयोग किए थे। अब सोचिए, मान के चलिए हम शुरू में बड़े बड़े पत्थरों का उपयोग कर रहे हैं, तो धीरे धीरे हम, हमारा दिमाग विकास हो रहा है, विकसित हो रहा है, विकसित नहीं विकासशील है, तो धीरे धीरे विकास हो रहा है। तो हम क्या करेंगे कि सबसे पहले बड़े बड़े पत्थरों का उपयोग करते थे, तो अब क्या करेंगे, पत्थर को धीरे धीरे छोटा करते जाएंगे, क्योंकि मानव उस समय एक जगह ठहरता नहीं ना था, उस समय घर नहीं था। अगर पूछेगा क्या पूरा पाषाण काल में घर बना था, नहीं, घर पूछेगा तो घर उस समय का नहीं था, घर उस समय नहीं बनाया गया था, उस समय रहने की सुविधा ही नहीं थी। उस समय क्या करते थे, भोजन के लिए एक जगह से दूसरे जगह भागते रहते थे, टोली बना करके उस समय चलते थे। जैसे फिल्म में भी देखते होइएगा आप लोग कि टोली बना करके एक जगह से दूसरे जगह जाया करता, जाया जाता है, ठीक ना। तो वैसे ही उस समय के लोग करते थे। तो अब क्या कर रहे हैं हम लोग कि आगे मध्य पाषाण काल में, पूरा पाषाण काल से निकल के हम कहाँ आ गए, मध्य पाषाण काल में आ गए। तो अब क्या करेंगे, मध्य पाषाण काल में हम लोगों ने अंत्येष्टि कार्यक्रम शुरू तो कर लिया, तो क्या करेंगे कि पत्थर का जो यूज करते थे हम लोग शिकार करने के लिए, तो उस समय से अभी क्या करेंगे, छोटे-छोटे पत्थरों को क्या करेंगे, डिजाइन में बनाते चले जाएंगे। धीरे-धीरे विकास कर रहे हैं तो हम लोग भी तो थोड़ा सा हथियार के तौर पे मतलब मारने के लिए, शिकार करने के लिए थोड़ा सा इजी तरीका ना अपनाएंगे। तो इजी तरीका अपनाने के चक्कर में क्या हुआ कि पहले बड़े-बड़े पत्थरों का उपयोग करते थे, अब छोटे-छोटे पत्थरों का उपयोग करने लग गए। इतने समय में हम लोगों ने इतना सीख लिया कि बड़े-बड़े पत्थरों को एक जगह से दूसरे जगह ले जाना बहुत ही कठिन था। तो उसको क्या किया गया कि पत्थरों को छोटे-छोटे शेप में, आकार में ढाल दिया गया और उसको ले जा करके शिकार किया जाता था। तो इसमें क्या किया गया, छोटे-छोटे पत्थरों को, छोटे-छोटे पत्थरों का उपयोग किया गया हथियार के तौर पे, जिसको क्या कहा जाता है, माइक्रो। माइक्रो मतलब छोटा, और लिथ मतलब पत्थर, ठीक है। तो सबसे पहले क्वेश्चन आया था, एग्जाम में आया था, ठीक ना, कि माइक्रोलिथ का उपयोग या माइक्रोलिथ का मतलब उपयोग सबसे पहले किस कालखंड में हुआ था। तो माइक्रोलिथ का उपयोग किस कालखंड में हुआ था, मध्य पाषाण काल में। अगर अभी भी क्वेश्चन पूछ सकता है कि अगर माइक्रोलिथ का प्रयोग सबसे पहले कहाँ किया गया था, तो मध्य पाषाण काल में किया गया था, जो प्रागैतिहासिक का सेकेंड पार्ट है। तो सेकेंड पार्ट ये नहीं पूछेगा, लेकिन पूछेगा किस कालखंड में किया गया था, कब से कब तक चला था ये कालखंड, ये सारे क्वेश्चन को पूछेगा। और इस कालखंड को क्या कहा जाता है, तो अंत्येष्टि कार्यक्रम भी मध्य पाषाण काल में ही शुरू हुआ था। तो मध्य पाषाण काल में कुछ ज़्यादा चेंजिंग नहीं आया था, ठीक ना। हम लोगों ने चलना भी सीख ही लिया था, चलना यहाँ पे सीख लिए हैं, पूरा पाषाण काल में ही चलना सीख लिए हैं और अपने हथियार को छोटे कर दिए हैं। और उसके बाद बड़े बुजुर्गों को यहाँ से खाने मतलब मारने की शुरुआत बंद कर दी। जैसे इस समय क्या थे, हम लोग खाना बदोश थे, लेकिन धीरे धीरे जैसे समझदार हुए अपने बड़े बुजुर्गों को खाते नहीं थे और उसको क्या करते थे, जब वो बूढ़े हो जाते थे तो उसको बड़े ही सम्मान के साथ हम लोगों ने दफनाने जलाने का काम यहाँ से अंत्येष्टि कार्यक्रम शुरू कर दिया। ठीक है, यहाँ तक समझ गए। अब आगे चलते हैं, नवपाषाण काल में चलते हैं, ठीक है ना। तो जैसे ही हम लोग नवपाषाण काल में आ गए, ठीक है, तो मध्य पाषाण काल में आने के बाद क्या हुआ कि वहाँ पे विद्रोह हो गया। जैसे उस समय टोली में आदमी रहते रहता था, ठीक ना, जैसे ग्रुप बना कर करके उस समय आदमी रहा रहा करते थे। तो उस समय क्या हुआ कि विद्रोह हो गया, दो टोली में विद्रोह हो गया। विद्रोह हुआ क्यों? सरदार बनने के जैसे मुखिया गांव में देखते हैं मुखिया होता है तो दो मुखिया एक गांव में नहीं ना रह सकता है, दो शेर एक जंगल में नहीं ना रह सकते। वैसा ही उस समय लीडरशिप के लिए, लीडरशिप के लिए विद्रोह हो गया। विद्रोह हुआ तो क्या किया गया, विद्रोह हुआ तो उस समय बहुत सारे लोग मार मार के भगाने लग गए, ठीक ना। तो जो जो कमज़ोर थे वो भाग करके अफ्रीका से, अफ्रीका अफ्रीका से भाग करके एशिया में चले आए। इधर अफ्रीका, इधर इधर नहीं दिख रहा होगा आपको, अफ्रीका से भाग करके एशिया में चले आए। कहाँ चले आए? एशिया में। एशिया में आकर के उन्होंने सबसे पहले क्या किया, तो एशिया में अफ्रीका जंगल, बहुत सारे जंगलों का देश है, ठीक ना। जंगल वहाँ पे भरपूर मात्रा में पाया जाता है। जहाँ पे जंगल होगा छिपने की जगह होगी, बारिश तेज होगी, बारिश भी वहाँ पे पर्याप्त मात्रा में होगी और जानवर भी सबसे ज़्यादा वहीं पाए जाएंगे। तो वहाँ पे जानवरों की संख्या अधिक पाई जाती थी, खाने की कोई टेंशन नहीं थी। लेकिन एशिया में वृक्ष वृक्ष कम है, ठीक ना, मतलब है लेकिन कम है। तो यहाँ पर जैसे ही आया ना, यहाँ पे खाने की सबसे बड़ी संकट उत्पन्न हो गई, खाने की संकट। तो सबसे पहले क्या किया गया, खाने की संकट उत्पन्न हो गई, वो भूख है मरने लगे। तो सबसे पहले क्या किया गया कि उस समय के जैसे हम ही लोग यहाँ पे जी रहे हैं ना, तो हम ही लोग यहाँ पे भाग करके हम लोग को भगा करके यहाँ पे ले आया, मतलब हम लोग भाग करके यहाँ पे चले आए, एशिया में चले आए, ठीक ना। एशिया में आए तो क्या हुआ कि हम लोग के सामने खाने की बहुत सारी टेंशन हो गई कि हम आखिर खाना कहाँ से इकट्ठा करेंगे, चूँकि हम बड़े बुजुर्ग को खा नहीं सकते हैं, चूँकि हम लोगों ने अंत्येष्टि कार्यक्रम शुरू कर दिया था, ठीक है ना। उस समय जलाना दफनाना अनिवार्य हो गया था। तो उस समय के बाद हम लोग के सामने बहुत बड़ी टेंशन आ गई थी। पानी की तो कोई टेंशन थी नहीं, क्योंकि नदी बहबी करती, नदी बहती थी तो उस पानी की टेंशन नहीं थी, लेकिन खाने की सबसे बड़ी टेंशन हो गई। तो हम क्या, हम लोग क्या किए कि वहाँ पे फल उल था, बहुत सारा पेड़ पेड़ लगा होता है, तो उस समय फल उल था, तो उस समय फल उल को खाए और आगे बढ़ गए। तो उसी में से कोई आदमी एक मतलब कोई मतलब क्या किया कि सोचा कि इतना सारा फल है, हम तो एक दिन में खा नहीं पाएंगे, तो क्या किया, तोड़ लिया और उसको ज़मीन के नीचे, पहले क्या करते थे ज़मीन के नीचे, आज भी होता है गांव देहात में, पहले होता था कि पैसे को ज़मीन के तर में गाड़ के रख दिया जाता था। तो उस समय क्या किया गया कि जितने भी मतलब फल थे खाएँ, और जो टोली थी बढ़ मतलब खाने के बाद जो बच गया फल था उसको ज़मीन में गाड़ के रख दिया गया और वहाँ से आगे की ओर बढ़ गया, बढ़ बढ़ चला गया। क्योंकि एक जगह उसको ठहरने का तो कोई उस समय अता पता था ही नहीं, ना घर था ना द्वार था, तो कहाँ ठहरेगा। तो सबसे वो लोग कहाँ कहाँ रहते थे, वो लोग पत्थर की गुफाओं में रहते थे, यही उसका आवास था। तो चले गए आगे की ओर, ठीक है ना। तो फिर एक बार क्या हुआ कि वो लोग वापस खाने के ही चक्कर में वापस घूम करके आए, तो देखिए कि जहाँ पे हम लोगों ने छुपाया था फल, बहुत सारे छुपाया था कि चलो उसी को खाते हैं, अभी फल की ख़त्म हो गई, मतलब किल्लत है, भोजन की किल्लत है, तो चलो उसको निकाल कर खाया जाए, ठीक है। मुखिया का आदेश आया गया, वहाँ पे निकाल के देखा गया तो वहाँ पे निकाल जैसे ही जा रहा है तो वहाँ पे बड़ा सा वृक्ष बन गया है और उसमें बहुत सारे फल लगे हुए हैं। तो इससे क्या हुआ, इससे ये पता चला कि खेती की शुरुआत, कृषि की शुरुआत उसमें आई, उस समय से आइडिया आया कि किसी चीज़ को हम अगर रोप दें तो वो फिर बड़ा होकर के हमको वो चीज़ प्राप्त हो जाएगा। तो सबसे पहले कृषि की शुरुआत कहाँ हुई, नवपाषाण काल में हुई। कृषि की शुरुआत कहाँ हुई, नवपाषाण काल में हुई, ठीक है। दिख रहा है आपको, कृषि की शुरुआत कहाँ हुई, नवपाषाण काल में हुई। अब यहाँ पे देखिए, जब कृषि की शुरुआत हुई, कोई चीज़ अगर बहुत सारी मात्रा में उत्पन्न होती है तो उसको संग्रह करने के लिए कुछ चाहिए, संग्रह करने के लिए कुछ चाहिए, रखने के लिए कुछ चाहिए। जैसे अभी क्या होता है कि गांव देहात में ज़्यादा मतलब कोई सामान उत्पादित हो जाता, पैदावार अच्छी अच्छी होती है तो उसको घर में ले जा कर के बेरी टाइप में रखा जाता है ताकि अच्छे दाम आए तो उस समय हम उसको बेच करके अच्छे मुनाफे कमा सकें। तो उस समय कृषि स्टार्ट हो गई, हम लोगों ने कृषि स्टार्ट कर दिया, लेकिन हम लोग के सामने एक प्रॉब्लम आ गया। क्या प्रॉब्लम आया कि हम आखिर इसको रखेंगे कहाँ, अपना तो रहने का आता पता है नहीं, तो रखेंगे कहाँ। तो क्या किया गया कि उस समय सबसे पहले हम लोगों ने रहने के लिए अपना आवास बनाया। आग की खोज हम लोगों ने कर ली थी, आग से जानवर नज़दीक नहीं आता, ये जानते हैं कि अगर जंगल में आप कभी कहीं भी खो जाए तो आग का आग जला करके वहाँ पे आप ठहर सकते हो, वहाँ आग को देख करके कोई जानवर आपके पास समीप नहीं आएगा, ठीक ना। तो उस कृषि की शुरुआत कर ली थी और उसमें क्या किए थे, कृषि की शुरुआत करने के बाद हम लोग इसको इकट्ठा करने के लिए सबसे पहले क्या करने किए थे, पहले तो हम लोग पत्थर के अंदर रहते थे और उस समय हम जैसे एक परिवार हो गया जो पत्थर की गुफाओं में रह रहा है, मतलब गुफा गुफा में रह रहा है, तो उसमें से एक परिवार जग के रहता, एक सदस्य जग के रहता था रखवारी के लिए कि कोई जानवर अंदर ना आ जाए जिससे सभी को नुकसान पहुंचे। तो इसके लिए कृषि किए, जब हम लोग कृषि किए तो उस समय हमको घर बनाना इकट्ठा हो गया, मतलब ज़रूरी हो गया। तो क्या किए हम लोग घर बनाए और संग्रह करना शुरू कर दिए। घर बनाए आवास, सबसे पहले आवास यहीं पे हम लोग बनाए थे। आवास की समस्या हम लोगों ने सॉल्व कर ली, ठीक ना। घर बना लिए, अस्थाई घर बनाने का मतलब प्रमाण यहीं से मिला है, नवपाषाण काल में मिला है, ठीक है। अस्थाई घर बनाने का यहाँ पे हमको मिला है, ठीक है। और ये सारे काम हम कहाँ कर रहे हैं? तो ये जैसे ही ना हम लोग को अफ्रीका से भगाया गया था तो हम लोग एशिया में एक ही जगह पे आकर ठहरे थे। वो जगह का नाम था मेहरगढ़। जगह का नाम क्या था? मेहरगढ़। मेहरगढ़ वो जगह का नाम था, ठीक ना। वहीं पे आके हम लोगों ने कृषि किया था, वहीं पे आवास हम लोगों ने बना लिया। लेकिन वहाँ पे आवास तो बना लिए, लेकिन कृषि जो हुआ था वो बहुत बड़े मात्रा में हुआ था। बहुत बड़े मात्रा में हुआ तो हम क्या किए कि उसको ले कैसे जाएं, चूल्हों में ले जाएंगे तो कितना ले जाएंगे। आप जानते हैं कि एक बार में अनाज होता है तो बहुत सारे ढेरों मात्रा में होता है, तो इतना हाथ में कर करके एक जगह से दूसरी जगह ले जाने में तो साला सालों लग जाएगा, तो ले जाने पॉसिबल नहीं था। तो क्या किए हम लोगों ने, एक बर्तन बनाया, मिट्टी का बर्तन बनाया, ऐसे करके पहले छिपा टाइप के, थरिया टाइप के बनाए, फिर उसको मोड़ के हल्का सा कढ़ाई टाइप के बनाए, मोड़ के घड़ा टाइप का बनाए और मोड़ के उसको यहाँ पे इस तरीके का आकार दे दिए तो उस भांड बन गया। भांड कहने का मतलब घड़े टाइप का होता है जिसमें हम सामान को एक जगह से दूसरे जगह ले जा सकते हैं। तो उस समय हम लोगों ने क्या क्या किया, मृद भांड, यानी मृद मतलब मिट्टी और भांड मतलब बर्तन, मृद भांड बनाया, ठीक है। और चलिए ठीक है, मृद भांड बना लिए, लेकिन समस्या ये है कि कितना माथा पे ढो करके ले जाएंगे। समस्या ये है ना कि ससुरा के कितना माथा पे माथे दर्द करने लगेगा, नहीं ना, इतना बहुत बड़े मात्रा में कृषि होता है तो नहीं ना ले जाएंगे। तो क्या किए कि हम लोगों ने चक्का बनाकर उस पर लाद करके, यानी चक्का का सबसे पहले यहाँ पे हम लोगों ने चक्का बनाया। क्या बनाया? चक्का, यानी गा चक्का बनाया और उसी पे डाल करके दो चक्का बनाया मिट्टी का, उस पर डाल दिए और इस पर मृद भांड रख दिए और ले जाते थे, आसान हो गया। जैसे जैसे हम लोग मतलब आगे बढ़ते गए, हम लोग सुविधा कर रहे हैं अपने आप को, मतलब आगे बढ़ा भी रहे हैं और इजी कर रहे हैं कि ताकि हमें समय कम लगे और मतलब काम हमारा जल्दी निकल जाए, ठीक ना। और हम लोगों ने कृषि किस चीज़ के कर रहे हैं, ठीक ना। उस समय हम कृषि कर रहे हैं गेहूं और जौ का, यह ध्यान रखिएगा। हम कौन सी चीज़ का खेती कर रहे हैं? गेहूं और जौ का। किसका सबसे पहले किस चीज़ की खेती की गई थी, क्वेश्चन पूछेगा तो गेहूं और जौ का, ठीक ना। अब देखिए उस समय क्या था कि हम हम लोग कि एक पालतू बनाए थे जानवर को। कौन से जानवर को पालतू बनाए थे आप पढ़े होइएगा, जानते होइएगा। तो उस समय जान अभी भी देखते होंगे कुत्ता सबसे वफादार जानवर होता है। बड़े बड़े घरों बड़े बड़े घरों में देखते हुए कुत्ता को पाला जाता है। गांव देहात में तो कुत्ता को पाला नहीं जाता, वहाँ पे तो मार के भगा दिया जाता है। तो सबसे पहले कुत्ता को हम लोगों ने पालतू बनाया था, ठीक ना। कुत्ता को क्या किया था, पालतू बनाया था, क्योंकि वो वफादार होता था। जैसे कोई आदमी मर जाता था, मर जाता कहीं दूसरे जगह चले जाता था, तो अगर वो फिर वापस लौट करके आता था तो वो पहले ही समझ जाता था कि मेरा मालिक वापस आ रहा है, ठीक है। तो हम लोगों ने किसको पालतू बनाया था, कुत्ता को पालतू बनाया था। यहाँ तक कोई दिक्कत?
चलिए, यहाँ तक कोई दिक्कत तो नहीं होना चाहिए। आगे चलते हैं, ठीक ना, आगे चलते हैं। इस मृदभांड को हम लोग मनका बोलेंगे। क्या बोलेंगे? मनका, मनका, घड़ा को ही मनका कहा जाता है। और देखिए इस युग को, इस युग में हमें प्रचुर मात्रा में ताम, तांबा मिला है। क्या मिला है? तांबा, जिसे ताम्र पाषाण, ताम्र पाषाण कहा गया, ताम्र पाषाण, ठीक है, हो गया ताम्र पाषाण। अब देखिए ये सारे जो मुख्य मुख्य पॉइंट है इसको ध्यान में रखिए। I hope आपको पूरा समझ में आ जाएगा और जो भी क्वेश्चन आपको पूछेगा आप आसानी से इसको बना दीजिएगा। देखिए सबसे पहले मानव, सभ्य मानव कहाँ पे आके रहे थे? मेहरगढ़ में। तो सभ्यता का पालना एशिया को कहा जाता है। किसे? एशिया को कहा जाता है। लेकिन सबसे पहले सभ्य मानव कहाँ के रहे थे? मेहरगढ़ में रहे थे। उन्होंने कृषि, सबसे पहले कृषि शुरू किया था, अस्थायी घर बनाया था और मनका, मनका मतलब मृदभांड बनाया था, चक्का का आविष्कार किया था और गेहूं और जौ की खेती सबसे पहले इन्होंने की थी। कुत्ता को पालतू बनाया था और इस युग को ताम्रपाषाण युग कहा जाता है। तो हम लोगों ने बड़े ही अच्छे तरीके से समझा है। आप ध्यान से एक बार और देख लीजिएगा इसको, बड़े अच्छे से देख लीजिए आप इसको, थोड़ा सा ध्यान से देख लीजिए। ये जितने भी पॉइंट है आपको हर एक क्वेश्चन की ओर इशारा कर रहे हैं। जैसे इसमें ही क्वेश्चन बनाते हैं कि सबसे पहले क्वेश्चन पूछेगा अंत्येष्टि कार्यक्रम कहाँ शुरू हुआ था, तो मध्य पाषाण काल में अंत्येष्टि कार्यक्रम शुरू हुआ था। इसमें ही आ जाते हैं तो सबसे पहले कुत्ता को पालतू किस कालखंड में बनाया गया, तो नवपाषाण काल में कुत्ता को पालतू बनाया गया है। तो ये सारे जितने भी पॉइंट देख रहे हैं आपको, जितने भी पॉइंट है, ताम्रपाषाण, कुत्ता, जौ, गेहूं, चक्का, मनका, आवास, कृषि, मेहरगढ़, ये जितने भी पॉइंट है आपको हर एक क्वेश्चन की तरफ आपको इशारी, इशारा करते हैं। आप रटते रहिए, रटते रहिए, कितना रटिएगा। अब यह रटी, यही रटिएगा कि सबसे पहले कुत्ता को पालतू बनाया गया था नवपाषाण काल में, सबसे पहले मानव ने, सबसे पहले मानव सभ्यता का पालना एशिया को कहा जाता है, सबसे पहले मानव ने आवास नवपाषाण काल में बनाया था, अंत्येष्टि कार्यक्रम मध्य पाषाण काल में शुरू हुआ था, सबसे पहले मानव ने चलना किसमें किया था, पूरा पाषाण काल में। कितना पॉइंट आप याद रखिएगा, लेकिन इस तरीके से जब याद कीजिएगा तो आपको एक बार रटना नहीं पड़ेगा, समझ जाइएगा, पूरा समझ में आ जाएगा। कोई दिक्कत, कोई समस्या, कोई परेशानी नहीं। तो चलिए ये सारे पॉइंट समझ में आ गया। टाइम याद रखिएगा, टाइम पीरियड यही सबसे लंबा कालखंड यही चला था। इसको आप अच्छे से नोट कर लीजिएगा, नोट कर लीजिएगा और एक बार देख लीजिएगा तो आपको समझ में आ जाएगा। और रिवीजन कीजिएगा, रिवीजन नहीं कीजिएगा तो फिर दिक्कत हो जाएगा। चलिए आज इतना ही रहने देते हैं, फिर कल इससे आगे पढ़ेंगे, ठीक ना। कल मृदभांड के बारे में पढ़ेंगे कि मन का मृदभांड क्या क्या है, मन का क्या है, और कुछ और पॉइंट पढ़ेंगे, बहुत ही इंटरेस्टिंग पॉइंट पढ़ेंगे, ठीक ना। आप लोग बस अपना सब प्यार सपोर्ट दिखाते रहिए और चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, ठीक है। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद।